हमने इस लेक्चर के पिछले पार्ट में पढ़ा कि एक सबस्ट्रेट जब respiration के अंदर जाता है, ऑक्सीडाइज होता है, तो पहले ग्लाइकोलिसिस फिर क्रेब्स साइकिल, इनमें nadh बनते हैं, fadh2 बनते हैं और कुछ एटीपी बनते हैं। तो जो nadh और fadh है, इनके अंदर एनर्जी ट्रैप हो जाती है और अल्टीमेटली ये एनर्जी, ये ब्रेकडाउन होते हैं, ऑक्सीडाइज होते हैं और इनकी एनर्जी रिलीज होकर एटीपी बनती है, वो जो एनर्जी करेंसी होती है सेल की। तो ये जो मॉलिक्यूल nadh और fadh2 कैसे ऑक्सीडाइज होते हैं? Electron transport system के थ्रू, और अपनी एनर्जी रिलीज कर देते हैं। Electron transport system में जो इलेक्ट्रॉन है वो एक कैरियर से दूसरे कैरियर तक जाता है। अल्टीमेटली इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को दे दिया जाता है, जिससे पानी बन जाता है। और Electron Transport System या Electron Transport chain होती कहाँ है? ये होती है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन के अंदर। माइटोकॉन्ड्रिया के दो मेम्ब्रेन होते हैं, जो अंदर वाला मेम्ब्रेन होता है उसके अंदर होती है, उसमें होती है। Electron Transport System समझने के लिए कुछ फैक्ट्स बता दें तो ज़्यादा आसान रहेगा। एक हाइड्रोजन एटम क्या होता है? ये एक्चुअली एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन होता है बस। एच आयन क्या होता है? खाली एक प्रोटॉन होता है। तो एक एच एटम एच आयन बन जाता है अगर उसका इलेक्ट्रॉन निकाल दिया जाए तो। दूसरी बात, ऑक्सीडेशन किसको कहते हैं? या तो किसी एटम या मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन ऐड हो जाए, या उसमें से हाइड्रोजन निकाल ली जाए, या एच आयन निकाल लिया जाए, या इलेक्ट्रॉन्स निकाल लिए जाए। और रिडक्शन किसको कहते हैं? हाइड्रोजन ऐड हो जाए, या ऑक्सीजन निकाल ली जाए, या इलेक्ट्रॉन्स ऐड कर दी जाए। आप ऐसे याद कर सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिवली चार्ज होते हैं, अगर वो किसी के बैंक अकाउंट में ऐड होंगे तो एक्चुअली बैंक अकाउंट रिड्यूस हो रहा है। सो रिसीविंग इलेक्ट्रॉन्स इज रिडक्शन। जो nadh का एच एटम है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, उससे ले लिया जाता है। कौन लेता है? Complex 1। Complex 1 इलेक्ट्रॉन तो रख लेता है और जो प्रोटॉन है एच आयन उसको इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में फेंक देता है। तो ईटीएस के जो मेंबर्स हैं वो सब ऐसे ही करते हैं, जब भी इलेक्ट्रॉन उनको मिलता है तो वो एक प्रोटॉन या एच प्लस मैट्रिक्स से उठाते हैं और जब वो इलेक्ट्रॉन आगे वाले मेंबर को दे देते हैं तो जो एच एटम, एच आयन उन्होंने उठाया होता है मैट्रिक्स में से, वो वापस मैट्रिक्स को नहीं करते, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में डाल देते हैं। तो जब इलेक्ट्रॉन एक एक करके सारे एलिमेंट्स में से पास होता है, कई सारे एच आयन मैट्रिक्स में से निकल के इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में डाल दिए जाते हैं और ये इलेक्ट्रॉन आगे चलते जाते हैं और एच आयंस निकल के बाहर इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में डाले जाते रहते हैं जब तक कि ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन्स को फाइनली एक्सेप्ट नहीं कर लेती। तो इससे क्या होता है कि इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में बहुत सारे एच आयन हो जाते हैं, वहाँ एच आयन की कॉन्सेंट्रेशन बहुत बढ़ जाती है और मैट्रिक्स में कम हो जाती है। तो एक कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट बन जाता है इंटर इनर माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस के आर पार।
मतलब इनर माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस के बाहर तो बहुत सारे एच आयन और मैट्रिक्स में अंदर बहुत कम एच आयन। फिर जब कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट इतना बढ़ जाता है तो जो एच आयन है वो बाहर से अंदर आते हैं, वो कहीं से भी नहीं घुस सकते, वो उनके घुसने की एक जगह है which is known as ATP synthetase. और जब इसमें से एच आयन बाहर से अंदर आते हैं तो हर बार एक एटीपी सिंथेसाइज होता है। कुछ और बातें हम पहले ही समझ लेते हैं ईटीएस को डिटेल में समझने के पहले कि nadh dehydrogenase मतलब nadh से हाइड्रोजन लेने वाली एंजाइम को कहते हैं complex 1। fadh2 खुद ही एक एंजाइम है जिसका नाम सक्सिनाइट dehydrogenase है और इसी को complex 2 भी कहते हैं। complex 3 होता है साइटोक्रोम बी सी वन और complex 4 होता है cytochrome c ऑक्सीडेज। इसमें चार पार्ट्स होते हैं, साइटोक्रोम ए, साइटोक्रोम ए थ्री, एक कॉपर और एक और कॉपर सेंटर। कॉम्प्लेक्स 5 होता है ATP synthetase. ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन को ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि जब ऑक्सीडेशन होती है, इलेक्ट्रॉन्स निकाले जाते हैं, तो जो एनर्जी रिलीज होती है उससे एडीपी को फॉस्फोरिलेट करके एटीपी बनाए जाते हैं, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि nadh अपना H एटम complex 1 को देता है, जो कि nadh dehydrogenase भी कहलाती है। फिर वो ubiquinone को इलेक्ट्रॉन्स दे देती है और H एटम H आयन बाहर चले जाते हैं। fadh2 भी अपने इलेक्ट्रॉन सीधे ubiquinone को H दे देता है, जो H आयन बाहर रख देता है और इलेक्ट्रॉन रख लेता है। तो ubiquinone के पास इलेक्ट्रॉन्स आते हैं nadh से भी complex 1 के थ्रू और fadh2 से डायरेक्टली। और जो fadh2 है, जैसे हमने कहा, हमने कहाँ देखा था ये साइट्रिक एसिड साइकिल में, जब सक्सिनिक एसिड से मैलिक एसिड बनता है तो fadh2 बनता है। fadh2 एक्चुअली एक एंजाइम है जिसका नाम सक्सिनेट dehydrogenase है और complex 2 भी इसको कहते हैं। आप देखिए राइट में सक्सिनिक एसिड से बना है मैलिक एसिड, पर बीच में complex 2 जो है वो पहले फ्यूमरेट करता है, तो क्रेब्स साइकिल में एक और स्टेप ऐड हो गया, सक्सिनिक एसिड जब मैलिक एसिड बनता है बीच में फ्यूमरेट भी बनता है और यहाँ पे fadh2 बनता है। ये fadh2 एक एंजाइम भी है, complex 2 भी है। सारे इलेक्ट्रॉन fadh2 ubiquinone को देता है और nadh dehydrogenase भी ubiquinone को देता है, तो ubiquinone के पास दोनों जगह से इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। तो ubiquinone जो है वो H प्लस उठाता है मैट्रिक्स से, इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी उसके पास है, वो यूबिक्विनॉल बन जाता है। फिर यूबिक्विनॉल वापस से ऑक्सीडाइज होकर ubiquinone बनता है, क्योंकि अपना इलेक्ट्रॉन तो वो cytochrome c को दे देता है और H आयंस इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में डाल देता है।
ubiquinone cytochrome c को डायरेक्टली नहीं भेजता इलेक्ट्रॉन, पहले cytochrome B C one complex को complex 3 वन को भेजता है, complex 3 और फिर complex 3 cytochrome c को देता है। तो दोनों nadh और fadh2 अपने इलेक्ट्रॉन्स ubiquinone को देते हैं, जो फिर cytochrome c को देता है, cytochrome c को देता है complex 3 के थ्रू। cytochrome c जो है वो एक छोटा सा प्रोटीन होता है और इनर मेम्ब्रेन के बाहर चिपका होता है। ये एक्चुअली मोबाइल होता है, ये complex 3 से इलेक्ट्रॉन लेके चल के जाता है और complex 4 को दे देता है। complex 4 क्या है? cytochrome c oxidase. इसमें हमने पहले देखा, इसमें साइटोक्रोम ए होते हैं, साइटोक्रोम ए थ्री होते हैं और दो कॉपर सेंटर होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि cytochrome c इलेक्ट्रॉन लेके और फिर खुद ही cytochrome c oxidase के पास जाके कहता है लो इलेक्ट्रॉन। complex 4 जब इलेक्ट्रॉन cytochrome c से लेता है तो वो भी एक एच आयन हर एक इलेक्ट्रॉन के लिए मैट्रिक्स उठाता है और मैट्रिक्स में बाहर डाल देता है इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में। तो हमने देखा सीक्वेंस, दोनों nadh और fadh2 के इलेक्ट्रॉन ubiquinone पे जाते हैं, वो साइटोक्रोम बी सी वन के थ्रू complex 3 के थ्रू cytochrome c पे जाते हैं, cytochrome c फिर उनको complex 4 को दे देता है। फाइनली electron transfer होते होते ऑक्सीजन के पास जाता है, तो complex 4 ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन्स दे के छुट्टी पाता है और फिर से एक एच आयन उठा के इंटरमेम्ब्रेन स्पेस पर डाल देता है। ऑक्सीजन एटम के पास जब इलेक्ट्रॉन पहुंच जाता है तो हर एक दो इलेक्ट्रॉन के लिए दो प्रोटॉन वो मैट्रिक्स उठा लेता है, तो दो एच बन जाते हैं, तो एच टू ओ बन जाता है और बाहर चला जाता है। इस एनिमेशन से आपको पिक्चर बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। आप देख सकते हैं इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, जो माइटोकॉन्ड्रिया का अंदर का मेम्ब्रेन है वो लाइट ब्लू कलर का दर्शाया गया है और बाहर का membrane, outer membrane dark blue colour का। तो आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो जगह है उसका नाम है इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, और इनर मेम्ब्रेन के अंदर जो जगह है वो है माइटोकॉन्ड्रिया का मैट्रिक्स। आप देख सकते हैं कि जो इनर मेम्ब्रेन है उसमें कुछ कुछ कॉम्प्लेक्सेस हैं, ये हैं electron transport system के एलिमेंट्स। और मैट्रिक्स के अंदर आप देख सकते हैं काफ़ी सारे एच आयंस हैं, मतलब प्रोटॉन्स। nadh दिख रहा है, nadh के साथ एक एच एटम मतलब nadh और उसके साथ एक प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, और fad के साथ दो प्रोटॉन और दो इलेक्ट्रॉन मतलब fadh2। अब nadh जो है अपना एच एटम देता है complex 1 को, nadh dehydrogenase, जो इलेक्ट्रॉन रख के प्रोटॉन को इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में डाल देता है। fadh2 के प्रोटॉन्स के एच एटम्स चले जाते हैं complex 2 में, जो इलेक्ट्रॉन रख के और एच आयन इंटरमेम्ब्रेन में डाल देते हैं। दोनों से इलेक्ट्रॉन्स complex 1 और complex 2 से आते हैं ubiquinone के पास, जो लेता है मैट्रिक्स से और एच आयंस और यूबिक्विनॉल बन जाता है। फिर ये इलेक्ट्रॉन complex 3 को दे देता है और एच आयंस बाहर फेंक देता है। complex 3 अपने ये इलेक्ट्रॉन cytochrome c को देता है अल्टीमेटली।
और एच आयंस उसी तरह से फिर बाहर चले जाते हैं। cytochrome c इलेक्ट्रॉन लेकर के cytochrome c ऑक्सीडेज या complex 4 जिसको कह सकते हैं उनको दे देता है। complex 4 फाइनली इलेक्ट्रॉन देता है ऑक्सीजन को, जो मैट्रिक्स से हाइड्रोजन आयन या H प्लस उठाते हैं और ऑक्सीजन और दो H एटम मिलके बन जाते हैं वाटर और चले जाते हैं। अब आप देख सकते हैं कि इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में कितने सारे H आयन हैं और मैट्रिक्स में बहुत कम, तो एक H आयन का कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट क्रिएट हो चुका है। एक quick revision electron transport system की। NADH देता है complex 1 को H, जो कि ubiquinone को दे देता है, जिसको कोएंजाइम क्यू भी कहते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, और H आयन बाहर फेंक देता है। fadh2 देता है ubiquinone को इलेक्ट्रॉन्स और H आयन बाहर फेंक देता है। फिर complex 3 के पास जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स। complex 3 देता है cytochrome c को, साइटोक्रोम और H आयन बाहर फेंक देता है। cytochrome c देता है complex 4 को, जो देता है ऑक्सीजन को और H आयन बाहर फेंक देता है। फिर ऑक्सीजन जो है वो मैट्रिक्स में से H आयन उठाता है और H2O बना देता है और H2O बाहर निकल जाता है। तो बाहर इतने सारे इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में इतने सारे H आयन और मैट्रिक्स में बहुत कम। अगला क्वेश्चन कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट तो हमने देख लिया, पर एटीपी कहाँ प्रोड्यूस हुए? एटीपी प्रोड्यूस होने के लिए एक प्रोसेस होता है जिसका नाम है chemiosmosis. हमने देखा कि electron transport chain में क्या हुआ, इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में बहुत सारे एच आयन कॉन्सेंट्रेट हो गए और मैट्रिक्स में एच आयन बहुत कम हो गए कॉन्सेंट्रेशन। तो जब बाहर बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन हो जाती है और मैट्रिक्स में कम होती है तो हाई कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन में एच आयंस मूव करते हैं, तो वो इंटरमेम्ब्रेन स्पेस से उठ के मैट्रिक्स में आने की कोशिश करते हैं, पर वो ऐसा नहीं कहीं से भी घुस जाए, उनको आना पड़ता है एक चैनल के थ्रू, और वो चैनल का नाम है ATP synthetase. इसमें से जब एच आयन गुजरते हैं तो जैसे वो बाहर से अंदर की तरफ आते हैं, हर बार एक एटीपी बनता है मैट्रिक्स के अंदर। तो फिर अगला क्वेश्चन कि हम electron transport system पढ़ते ही क्यों हैं जब सारा कहानी तो एच आयन की है, वो बाहर इकट्ठे होते हैं, जब वो अंदर आते हैं तो एटीपी बनता है।
Electron transport chain इसलिए ज़रूरी है क्योंकि chemiosmosis को हमने फोटोसिंथेसिस में भी देखा है। होने के लिए हमें चार चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, जो कि इस केस में इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन है, माइटोकॉन्ड्रियल का अंदर वाला मेम्ब्रेन। एक प्रोटॉन पंप, मतलब किसी भी तरह की एनर्जी जिससे एच आयंस को बाहर किसी तरफ एक जगह कंसंट्रेशन बढ़ाई जा सके। फिर proton gradient, मतलब किसी तरह से प्रोटॉन कहीं एक जगह ज़्यादा हो जाए और एक जगह कम। यहाँ पे हम इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाते हैं और मैट्रिक्स में कम करते हैं। और फाइनली चौथा जो चीज़ चाहिए वो है ATP synthetase, जिसको एटीपीएस भी बोलते हैं। तो जो एनर्जी है जिससे हमने प्रोटॉन बाहर फेंके, वो कहाँ से आती है? वो आती है कि जब ये इलेक्ट्रॉन हाई एनर्जी से ट्रांसफ़र हो के लोअर एनर्जी में जाता है तो एक एनर्जी रिलीज होती है और हर बार एक एच आयन इस एनर्जी को यूज़ करके बाहर फेंक दिया जाता है। इस पिक्चर में हमें पूरा माइटोकॉन्ड्रिया दिख रहा है, जिसमें एक आउटर मेम्ब्रेन है, एक नीले रंग का इनर मेम्ब्रेन है, जिसमें Electron Transport System के एलिमेंट्स लोकेटेड हैं, जिसमें से कॉम्प्लेक्स 5 जो है वो ATP synthetase, जिसके दो पार्ट्स हैं, F zero F one. F zero वो चैनल है जिससे एच आयन अंदर आते हैं, एफ वन वो पार्ट है जिससे एटीपी बनता है। तो हम देख सकते हैं कि इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन के बीच में इंटर मेम्ब्रेन स्पेस है जिसमें बहुत सारे एच आयन इकट्ठे हुए हैं, और इनर मेम्ब्रेन के अंदर जो लाइट ग्रीन कलर का है माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स है, जिसमें बहुत कम एच आयन बचे हैं, बहुत कम प्रोटॉन्स बचे हैं। तो बाहर वाले प्रोटॉन ATP synthetase के थ्रू अंदर आते हैं और जैसे जैसे एच आयन अंदर आते जाते हैं एटीपी बनता जाता है।